नमस्कार दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब बढ़िया होंगे, अच्छे होंगे। तो आज हम चर्चा करने जा रहे हैं सजातीय श्रेणी के बारे में। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का टॉपिक है सजातीय श्रेणी, होमोजेनस श्रेणी, इंपॉर्टेंट टॉपिक है। होता क्या है सजातीय श्रेणी में, तो एक आपको एग्जाम्पल के तौर पर अल्कोहल का एग्जाम्पल लेके बताता हूँ कि जैसे कि मैंने ये लिखा C H three O H, ये है मेथिल अल्कोहल भैया, ये C H three C H two O H, ये है भैया एथिल अल्कोहल। आगे लिख रहा हूँ मैं C H three C H two C H two O H, ये है भैया प्रोपिल अल्कोहल। ये लिखा मैंने C H three C H two C H two C H two और ओ एच, ये है भैया ब्यूटिल अल्कोहल। ओके, ये सभी क्या है, इनको क्या कहते हैं अपन, alcohol, O H functional group है। और भाई साहब ये जो इस साइड में जो चीज़ ये दे रखी है, इसको तो कहते हैं अपन एल्किल ग्रुप, और ये वाला जो पार्ट है इसको कहते हैं अपन फंक्शनल ग्रुप। क्या कहते हैं, फंक्शनल ग्रुप या क्रियात्मक समूह कहते हैं। अब ये इन सभी को क्या कहते कह सकते हैं कि ये सजातीय श्रेणी के सदस्य हैं, एक ही जाति के, मतलब इनमें फंक्शनल ग्रुप एक समान है। ठीक है, फंक्शनल ग्रुप क्या है, एक समान है। <coughs> तो सजातीय किसी श्रेणी किसे कहते हैं, तो कार्बनिक यौगिकों की क्या लिखेंगे डेफिनेशन, कार्बनिक यौगिकों की वह श्रेणी, वह श्रेणी है जिसमें एक समान, जिसमें एक समान क्रियात्मक समूह, क्रियात्मक समूह पाए जाते हैं, एक समान क्रियात्मक समूह पाए जाते हैं। क्या कहते हैं उसको, होमोजेनस श्रेणी या सजातीय श्रेणी कहते हैं। क्लियर है यहाँ तक? तो यहाँ पर अपनों ने जो है एल्कोहल की सजातीय श्रेणी की बात करी। इन सभी का अगर मैं बात करूँ कि सभी का सामान्य सूत्र क्या है, तो C N H two N plus one O H, सभी का जनरल फार्मूला यही मिलेगा आपको, C N H two N plus one O H. कैसे हो रहा भैया ये, यहाँ पर इसके लिए क्या लिखूँ, एन बराबर एक लिख लूँ तो कार्बन कितना एक है, हाइड्रोजन कितने, दो एक कम दो और एक तीन, तो तीन हाइड्रोजन मिल गए। इसके लिए एन बराबर दो लिखूँ, ठीक है, ओ एच तो आ ही गया ये, ये ओ एच से ओ एच। इसके लिए एन बराबर दो लिखूँ तो कार्बन कितने, यहाँ पे भी दो लिखने पड़ेंगे, तो दो कार्बन हो गए, है ना। इसको ऐसे भी लिख सकते हैं C two H five O H, ध्यान से देखना, इसी को ऐसे लिख सकता हूँ, एन इक्वल दो, कार्बन दो है, हाइड्रोजन कितने पाँच, तीन और दो पाँच, पाँच, दो दूनी चार और एक पाँच, और एक ओ एच है ये। यहाँ पर एन बराबर तीन आ जाएगा इसके लिए, और इसके बराबर क्या आ जाएगा, एन बराबर चार, मतलब तीन कार्बन है, हाइड्रोजन कितने होंगे, तीन दूनी छः और एक सात हाइड्रोजन, तो तीन चार पाँच छः सात हाइड्रोजन, और ओ एच तो है ही इसमें भी। इसमें कार्बन कितने चार, एक दो तीन चार, तो एन इक्वल क्या लिख लेंगे, इसे एन की जगह क्या लिख दिया, चार लिख दिया।
और हाइड्रोजन कितने हैं, चार दूनी आठ और एक नौ, तो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, ये ओ एच हो जाए, है ना, ओ एच तो है ये। तो इसको आप ये भी लिख सकते हो C three H seven O H C four H nine O H और ये जो है C H three O H है जो है ये। कहने का मतलब है कि दो सदस्यों के बीच में कितना अंतर है, सिर्फ एक सी एच टू का अंतर है। सजातीय श्रेणी में दो सदस्यों के बीच में बीच में कितना अंतर है, एक सी एच टू का। इसके और इसके बीच में, इसमें एक सी एच टू ज़्यादा है, फिर एक सी एच टू इसमें बढ़ गया, फिर एक सी एच टू इसमें और बढ़ गया, मतलब सी एच टू बढ़ते जा रहे हैं इनके बीच में। ठीक है, मतलब ये कह सकते हैं कि C H three O H इसका अणुभार जो है, ये लिखा मैंने C H three O H, इसका अणुभार कितना होगा, कार्बन का बारह प्लस हाइड्रोजन कितने, तीन हाइड्रोजन है तो तीन हो जाएगा यहाँ पे, प्लस ऑक्सीजन का कितना हो जाएगा भैया सोलह, और फिर एक और हाइड्रोजन आ गया तो ये हो गया, टोटल कितना हो जाएगा सोलह और एक सत्रह और तीन बीस और बारह बत्तीस, मतलब C H three O H का अणुभार क्या होता, कितना होगा, बत्तीस होगा। कितना होगा भैया, बत्तीस होगा। अब इसी प्रकार से मैं C two H five O H का अणुभार निकालूं, C two H five O H का अणुभार निकालूं तो दो कार्बन है तो बारह दूनी चौबीस प्लस पाँच प्लस सोलह प्लस एक हाइड्रोजन और है तो एक, तो सोलह और एक क्या हो गया सत्रह, सत्रह और पाँच कितने हो गए भैया बाईस, बाईस और चौबीस कितने हो गए छियालीस। तो C two H five O H का अणुभार कितना छियालीस, C H three O H का कितना बत्तीस, बत्तीस और छियालीस के बीच में, दोनों के बीच में अंतर निकालेंगे तो कितना अंतर आ रहा है, चौदह का अंतर आ रहा। तो स-, दो सजातीय श्रेणियों श्रेणी के सदस्यों के बीच में कितने का अंतर होता है, चौदह का अंतर होता है। याद रहेगा, चौदह का अंतर होता है। इनका सभी का एक फिक्स सूत्र होता है सजातीय श्रेणी में। जैसे एल्कोहल का सामान्य सूत्र ये है, अगर मैं एल्केन की बात करूँगा तो एल्केन में ये जैसे सी एच फोर लिखा, सी टू एच सिक्स लिखा, सी थ्री एच एट लिखा, तो ये एल्केन की सजातीय श्रेणी हो गई और उनका सामान्य सूत्र हो जाएगा C N H two N plus two हो जाएगा, C N H two N plus two, N बराबर एक, एन बराबर दो, एन बराबर तीन, ऐसा मानना पड़ेगा अपने को। धीरे धीरे सारी चीज़ें क्लियर होती जाएगी। अब देखो ये तो मैंने सामान्य तौर पर बता दिया, अब आपकी किताब में कैसे लिखा हुआ मिलेगा आपको या आपको क्या याद करना है तो उसके बारे में बताता हूँ मैं आपको। ये भाई साहब ऐसा लिखा हुआ मिलेगा आपको किताब में, ये किताब, ठीक है, जो मैंने बताया वही बात है। क्या बताया था बेटा मैंने, सजातीय श्रेणी कार्बनिक यौगिकों की वह श्रेणी या वर्ग या श्रेणी है जिसके प्रत्येक सदस्य में समान क्रियात्मक समूह पाया जाता है तथा विभिन्न सदस्य अणुभार के वृद्धि क्रम में व्यवस्थित रहते हैं। जो भी सदस्य अणुभार के वृद्धि क्रम में क्या रहते हैं, व्यवस्थित रहते हैं। अब इसकी विशेषता क्या होती है कि श्रेणी का प्रत्येक सदस्य अन्य सदस्यों का सहजात कहलाता है। बढ़िया बात है। इनमें किसका अंतर होता है, सी एच टू की इकाई का अंतर होता है। एल्कोहल की सजातीय श्रेणी में C two H five O H और सी एच थ्री ओ एच व C three H seven O H के बीच में कित-, किसका अंतर होता है, सी एच टू का सामान्य अंतर होता है। बता दिया मैंने। दोनों के बीच में दो सदस्य हैं माना कि इनके बीच में कितना अंतर है, चौदह का अंतर हो जाएगा अणुभार में। अभी बताया कि C H three O H का कितना है, बत्तीस है, और इसका कितना है, छियालीस है अणुभार, तो बत्तीस और छियालीस इन दोनों के बीच का अंतर कितना हो जाएगा, चौदह हो जाएगा।
श्रेणी के सभी सदस्यों का एक सामान्य सूत्र होता है। जैसे यदि अपन एल्केन की बात करेंगे तो इनका सामान्य सूत्र क्या होता है, C N H two N plus two. और यदि अपन एल्कोहल की बात करेंगे तो अभी जस्ट बताया था सामान्य सूत्र क्या होता है, C N H two N plus one O H होता है। श्रेणी के सभी सदस्यों को कुछ सामान्य अभिक्रियाओं के द्वारा बनाया जा सकता है। जय हो। श्रेणी के सदस्यों के रासायनिक गुण आपस में मिलते जुलते रहते हैं क्योंकि इनमें समान क्रियात्मक समूह होता है। अणुभार बढ़ने के साथ साथ सदस्यों के भौतिक गुण जैसे क्वथनांक व गलनांक में क्रमिक परिवर्तन होता जाता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़े। अब सजातीय श्रेणी के सामान्य सूत्र, बहुत सारी सजातीय श्रेणियाँ दे रखी है भाई साहब यहाँ पे, है ना, बहुत सारी दे रखी है। जैसे एल्किल मूलक का सामान्य सूत्र होता है C N H two N plus one होता है, C N H two N plus one, alkyne का C N H two N minus two, alcohol का C N H two N plus one O H. तो तीन चार एग्जाम्पल आप लिख सकते हो यहाँ से। एल्किन का होता है C N H two N, तो जो भी एल्किन होती है उनमें सामान्य सूत्र जैसे C N H two N है तो क्या लिखूंगा, C two H six, C three, C two H four, है ना, C three H six, C four H eight, मतलब एन बराबर यहाँ पे दो है तो यहाँ दो लिखा, दो दूना चार, एन बराबर तीन लिखा तो सी थ्री, और ये भी तीन लिखेंगे तो तीन दूनी छः, C three H six, C four H eight, है ना, C four H eight, C five H ten, ऐसे होता जाएगा। मतलब एथीन, प्रोपीन, ब्यूटीन, पेंटीन, ऐसे होता जाएगा। ठीक है साथियों, तो मेरे I hope, मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको जो आज जो मैंने कॉन्सेप्ट बताया सजातीय श्रेणी के बारे में आपको ज़रूर समझ में आया होगा। साथियों मिलेंगे फिर नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए ओके बाय, जय हिंद।